रीजनिंग के लिए हमने ये बात की थी कि ये चार जो रूल हैं इन्फेरेंस के वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें पहला रूल जो है वो है मॉडस फेनन। मॉडस फेनन में क्या होता है कि if alpha implies beta given हो एंड अल्फा गिवन हो then you can conclude beta is also given. अगर अल्फा इम्प्लाइज बीटा गिवन हो एंड अल्फा गिवन हो तो you can conclude कि बीटा is also given. इसी तरीके से मॉडस टॉलन था। मॉडस टॉलन के अंदर if alpha implies beta given हो एंड not beta given हो तो आप कंक्लूड कर सकते हैं कि not alpha is also true. If alpha implies beta given हो एंड not beta given हो तो you can conclude that not alpha is also true. फिर ये दो जनरल रूल थे जिसमें अगर अल्फा गिवन हो और बीटा गिवन हो then you can conclude alpha and beta is also given. और चौथा ये कहलाता है एंड इंट्रोडक्शन। इसी तरीके से चौथा रूल है अगर अल्फा एंड बीटा गिवन हो then you can conclude any one of them. मतलब आप अल्फा को भी अलग कर सकते हैं और आप बीटा को भी अलग कर सकते हैं। ये चार रूल हैं। इन चार रूल्स को यूज करते हुए इन्फेरेंस इंजन या इन्फेरेंस प्रूफ किया जाता है। कोई भी नॉलेज सिस्टम में कोई नई नॉलेज को ड्राइव किया जा सकता है अगर पॉसिबल हो तो। ये एग्जाम्पल हमने देखी थी कि जिसमें हमें गिवन है P and Q, P and Q given है और P implies R given है and Q and R implies S given है और हमें प्रूव करने को कहा जा रहा है S। This is not necessary कि जो चीज़ प्रूव करने को कही जा रही है वो प्रूफ हो भी जाए। मतलब आपकी मर्जी नहीं चलेगी कि आप कोई भी नॉलेज निकालना चाह रहे हैं तो वो निकल जाएगी, ऐसा नहीं है। लेकिन खैर as far as paper are concern तो वो तो डेफिनेटली वही चीज़ होती है जो प्रूव हो जाए। तो आपने देखा कि आपको चाहिए एस और एस जो मौजूद है वो है क्यू एंड are में और एस से पहले लगा हुआ है इम्प्लाइज that. तो आपने रिवर्स इंजीनियरिंग की और आपको समझ में ये आया कि इम्प्लाइज that का मतलब है मॉडस फोनन या मॉडस टॉलन। लेकिन आपने एक चीज़ और देखी कि अगर अल्फा इम्प्लाइज बीटा आपको गिवन है तो आपको बीटा निकालना है और बीटा निकलता है बाहर मॉडस फोनन से। तो आपके दिमाग में आ गया भाई मॉडस फोनन पे मुझे फोकस करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में। तो आपने कहा कि भाई again Q and R implies S में अगर मुझे एस को ट्रू करना है तो किसी तरीके से क्यू एंड are को ट्रू करना पड़ेगा, क्योंकि अगर अल्फा इम्प्लाइज बीटा गिवन होता है तो बीटा जब ट्रू हो सकता है जब अल्फा ट्रू हो, तो मुझे अल्फा ढूंढना है।
अब जब मैं अल्फा को ढूंढता हूँ तो मुझे मिलता है क्यू एंड आर। क्यू भी कहीं सिस्टम में गिवन नहीं है अलग से और आर भी गिवन नहीं है। तो सबसे पहले मैं देखता हूँ आर, तो आर जिस जगह पे मौजूद है उसके साथ एसोसिएट है पी। इसका मतलब है अगर मुझे आर अलग से चाहिए, सेकंड रूल में अगर आर मुझे अलग से चाहिए तो मुझे कहीं से पी चाहिए होगा, क्योंकि यहाँ पर भी मुझे बीटा चाहिए तो मैं अल्फा ढूंढूंगा। जब भी मुझे ये राइट साइड वाली चीज़ चाहिए होती है तो मॉडस पोनेंस निकलता है, जब भी मुझे लेफ्ट साइड वाली चीज़ चाहिए होती है तो मॉडस टोलेंस निकलता है। तो मैंने फ़ौरन देखा कि पी एंड क्यू यहाँ मौजूद है, तो मैं इन दोनों को अलग करके लिख देता हूँ, पी को भी अलग कर देता हूँ और क्यू को भी अलग कर देता हूँ। तो कि मैंने पहले स्टेप में क्या किया है, मैंने पी को अलग कर दिया। ये कहलाती है, मैंने वन रूल पे क्या लगा दिया, एंड एलिमिनेशन। मैंने एंड एलिमिनेशन लगा दिया फर्स्ट रूल पे। अब फर्स्ट रूल पे जैसे एंड एलिमिनेशन लगाया तो टू और फोर गौर से देखते हैं तो हमें पता चलता है कि आर ट्रू हो रहा है। If alpha implies beta is true and alpha is true, if alpha implies beta is true and alpha is true, then we can conclude beta is also true. तो यहाँ से मैं टू और फोर से मॉडस पोनेंस लगा के आर को अलग कर सकता हूँ। अब मुझे आर मिल गया, अब मुझे क्या चाहिए, एस से पहले क्यू। फर्स्ट पे रूल पे एंड एलिमिनेशन लग रही है और Q and R give, P and Q given है, तो यहाँ से क्यू अलग हो सकता है, तो मैंने यहाँ से क्यू अलग कर लिया। ठीक है, वन पे एंड एलिमिनेशन लगाया और क्या अलग कर लिया, क्यू अलग कर लिया। अब मुझे चाहिए क्यू एंड आर, यहाँ पर क्यू और आर अलग अलग लिखे हुए हैं, तो मैं एंड इंट्रोडक्शन लगा के फाइव और सिक्स पे क्यू एंड आर अलग एंड इंट्रोडक्शन लगा देता हूँ। और अब मैं थ्री और सेवन पे देखता हूँ तो alpha, alpha implies beta given है एंड अल्फा गिवन है, अल्फा इम्प्लाइज बीटा गिवन है एंड अल्फा गिवन है, then we can conclude beta is also true. तो एस जो है वो बीटा के तौर पर सर्व कर रहा है, यहाँ पर मैं एस को अलग कर सकता हूँ, मेरा एस अलग हो गया। सही है। ये दो तीन एग्जाम्पल और दिखाई थी आपको मैंने और समझा भी दी थी। फिर ये मैंने आपको ये एग्जाम्पल दिखाई थी वैलिड आर्गूमेंट की, ठीक है, जिसमें आपको एक सिनेरियो गिवन था और आपने उनको अल्फ़ाबेट असाइन करनी थी। ये भी एक तरीका था जिसके ज़रिए हमने ये काम कर लिया था इन्फेरेंस से। अब आ जाते हैं इन्फेरेंस के अलावा एक और मैकेनिज्म है जो कहलाता है रेजोल्यूशन। इन्फेरेंस के अलावा एक और मैकेनिज्म है जो कहलाता है रेजोल्यूशन। और रेजोल्यूशन में फ़ायदा ये है रेजोल्यूशन में, जो अगर हम बात करें इन्फेरेंस की, तो इन्फेरेंस में चार रूल यूज हो रहे हैं, लेकिन रेजोल्यूशन में alternative is resolution, a strategy to use assert to determine the truth of an assertion. Only one resolution rule, एक रूल होता है रेजोल्यूशन के अंदर, और वो रूल क्या होता है, अल्फा और बीटा गिवन हो और, और लगा हुआ है यहाँ पर, क्या लगा हुआ है, और अल्फा और बीटा गिवन हो और साथ में गिवन हो नॉट बीटा और गामा। आपको अल्फा और बीटा गिवन हो और साथ में गिवन हो नॉट बीटा और गामा, तो आप कंक्लूड कर सकते हैं कि अल्फा और गामा ट्रू है।
इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ, लेकिन दोबारा से इस रूल को देख लीजिए, चाहे तो अपनी कॉपी में लिख लीजिए। अगर आपको अल्फा और बीटा गिवन हो और अल्फा और बीटा गिवन हो, या आपको गिवन हो नॉट बीटा और गामा, तो आप कंक्लूड कर सकते हैं कि अल्फा और गामा इज ऑल्सो ट्रू। सही है? अगर आपको अल्फा और बीटा गिवन है, इसका मतलब है अल्फा और बीटा का आंसर वन आ रहा है, यस आ रहा है। अब हमें नहीं पता कि अल्फा की वजह से आ रहा है, बीटा की वजह से आ रहा है, या दोनों की वजह से आ रहा है। इसी तरीके से नॉट बीटा और गामा का आंसर यस आ रहा है, अब हमें नहीं पता नॉट बीटा की वजह से आ रहा है या गामा की वजह से आ रहा है। तो अगर ये दोनों चीज़ें हमें गिवन हो तो हम कंक्लूड कर सकते हैं कि अल्फा और गामा इज ऑल्सो ट्रू। ये चीज़ वेरीफाई हो सकती है ट्रुथ टेबल से, सही है ना? ये देखें, अगर मैं ट्रुथ टेबल दिखाऊं तो ये देखें, मैंने अल्फा बीटा गामा तीनों ट्रुथ टेबल बना दिए। मेरे को मेरी जो एक्सप्लेनेशन है उसमें देख लें अल्फा और बीटा, तो मैंने अल्फा और बीटा का कॉलम बनाया, नॉट बीटा और गामा का कॉलम बनाया, एंड अल्फा और गामा का कॉलम बनाया। ये देखें तीन कॉलम बना दिए। नॉट बीटा मैंने इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ नॉट बीटा चाहिए था। अब ये ट्रुथ टेबल तो सही बना हुआ है, इसमें आप गौर से देखें जहां जहां अल्फा और बीटा गिवन है और नॉट बीटा और गामा ट्रू है, जहां जहां अल्फा और बीटा ट्रू है एंड नॉट बीटा और गामा ट्रू है, वहां वहां अल्फा और गामा भी ट्रू है। ये देखिएगा, अल्फा और बीटा ट्रू है, यहाँ पर नॉट बीटा और गामा ट्रू है, तो इस जगह पे देखें अल्फा और गामा भी ट्रू है। अगर मैं बात करूं दोबारा से रेजोल्यूशन के रूल की, तो रेजोल्यूशन रूल बात कर रहा है आप अल्फा और बीटा का कॉलम देखें और नॉट बीटा और गामा का कॉलम देखें, इन दोनों में ट्रू जहां जहां है वहां वहां अल्फा और गामा भी ट्रू है। इसके अलावा देखें कहीं भी नहीं। ये देखें दोनों एफ टी हैं, ये एफ टी है, ये टी एफ है, ये दोनों ट्रू है तो ये भी ट्रू है, ये दोनों ट्रू है तो ये भी ट्रू है, ये दोनों ट्रू है तो ये भी ट्रू है, ये टी एफ है तो ये कुछ भी जाए, ये दोनों ट्रू है तो ये ट्रू है। इसका मतलब है जब जब ये दोनों ट्रू होते हैं तो वो भी ट्रू होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि इसके अलावा ट्रू नहीं होता, हो सकता है इसके अलावा भी ट्रू हो सकता है अल्फा और गामा, लेकिन अल्फा और गामा स्पेसिफिकली जब लाजमी ट्रू होता है जब ये दोनों ट्रू होते हैं। ये बात समझ में आ गई? तो ये रेजोल्यूशन का रूल कहलाता है। बाकी सब ये क्या कहलाता है? रेजोल्यूशन का रूल कहलाता है। सही है? तो एक ये रूल इन्होंने बना दिया रेजोल्यूशन का, जिसमें आप क्या कर रहे हैं, अल्फा और बीटा की बात कर रहे हैं, नॉट बीटा और गामा की बात कर रहे हैं, और साथ में कह रहे हैं कि अगर ये दोनों गिवन हो तो अल्फा और गामा भी क्या होते हैं, ट्रू होते हैं। अब प्रॉब्लम ये आएगी, अब प्रॉब्लम ये आनी भी चाहिए कि हमने तो अभी तक जो रूल पढ़े थे वो इंप्लाइज that पे पढ़े थे, एंड पे पढ़े थे, लेकिन इसमें तो और आ गया। समझ रहे हैं कि हमें जो प्रॉब्लम आएगी वो क्या आएगी कि अभी तक जो हमने रूल पढ़े थे वो पढ़े थे इंप्लाइज that पे और एंड पे, अभी तक किसी भी रूल में हमने और तो देखा नहीं था, और लॉजिक। ठीक है, कंजंक्शन और डिसजंक्शन की बात कर रहा हूं मैं, हमने अभी तक एंड पे देखा था और इम्प्लाइज that पे देखा था, लेकिन यहाँ पर आ गया और। अब अगेन इसको कन्वर्ट करने की, मतलब रेजोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले भी आपको अपने नॉलेज बेस को कन्वर्ट करना आना चाहिए इस डिजायर्ड फॉर्म में। मतलब अगर आपके क्वेश्चन के अंदर इम्प्लाइज that given है तो आप उसको कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं और वाली फॉर्म में, सही है। उस पर चल रहे हैं हम लोग। तो देखिए ये कहलाती है कंजक्टिव Normal Form. क्या कहलाती है? Conjunctive Normal Form. मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, रेजोल्यूशन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, रेजोल्यूशन अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी तक रेजोल्यूशन स्टार्ट नहीं हुआ है। अभी हम क्या कर रहे हैं, रेजोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले जो डिजायर्ड फॉर्म हमें चाहिए हम उसमें कन्वर्ट करना सीख रहे हैं। ये कहलाती है CNF। अगर आप एंड ऑफ और कहलाती है, ये क्या कहलाती है? एंड ऑफ ऑर्स, मतलब बहुत सारे और आपस में एंड हुए हुए होते हैं। देखें ये और है, ये भी और है, ये भी और है, ये भी और है, और ये जो सिंगल डी लिखा हुआ है ना इसको भी ये और ही समझ रहे हैं। क्यों? क्योंकि डी बराबर होता है डी और not D. ये बात समझ में आ रही है? मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये देखिएगा, अगर मैं लिखूं ए प्लस ए बार तो ये बराबर होगा वन के। Are you getting me? A plus A bar बराबर होगा वन के, ए प्लस ए बार बराबर होगा वन के और बराबर होगा ए के। उसका रीजन क्या है? देखें इन्होंने जस्टिफिकेशन ये दी हुई है कि ये जो फॉर्म लिखी हुई है CNF है, इसमें ये और है, ये भी और है, और इस सिंगल को भी और कंसिडर कर रहे हैं। क्यों? और ये देखिए ये और जो आपस में क्या हुए हैं, एंड हुए हैं, ये और आपस में क्या हुए हैं, एंड हुए हैं, ठीक है, ये और आपस में क्या हुए हैं, एंड हुए हैं। तो जो भी डी की वैल्यू होगी वो बराबर होती है डी प्लस not D के। अब हमें ये फॉर्म बनानी है, ये CNF कहलाती है, क्या कहलाती है? एंड ऑफ ऑर्स। बहुत सारे और आपस में एंड हुए हुए होते हैं। Are you getting me? हमें ये फॉर्म बनाना सीखना है। जब तक हमें ये फॉर्म बनानी नहीं आएगी हम रेजोल्यूशन स्टार्ट नहीं कर सकते। समझ में आ रही है बात? ये फॉर्म कहलाती है CNF, conjunctive Normal Form, conjunctive Normal Form. समझ में आ रही है बात? ठीक है। अच्छा, एक क्लॉज क्या कहलाता है? एक सिंगल और का पेयर, एक सिंगल और का पेयर। ये देखें बी और नॉट सी, चाहे यहाँ पर सी हो या नॉट सी हो या डी हो, कुछ भी हो, लेकिन ये एक पूरा क्लॉज कहलाएगा। ब्रैकेट जो है ना एक पूरा क्लॉज कहलाएगा, सही है। ये पूरा एक ब्रैकेट क्या कहलाएगा? क्लॉज कहलाएगा। बाकी तो कुछ है नहीं, मैं अब आगे दिखा देता हूँ। ये देखें सबसे पहला क्या है कि CNF कन्वर्ट करने के लिए आपने इम्प्लाइज that को खत्म करना है। CNF में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आपने इम्प्लाइज that को खत्म करना है। तो इन्होंने आपको तरीका बता दिया, कह रहे हैं अगर ए इम्प्लाइज बी लिखा हुआ हो तो आप उसको ऐसे लिख सकते हैं, not a और बी। अगर ए इम्प्लाइज बी लिखा हुआ हो तो आप उसको ऐसे लिख सकते हैं। हम वेरीफाई कर लेते हैं कि भाई ए इम्प्लाइज बी जो था, अगर ये ए है, ये बी है, ये ए इम्प्लाइज बी है और ये not a और बी है, तो इन सबके ट्रुथ इनके टेबल को वेरीफाई कर लेते हैं कि आंसर दोनों का सेम आता है। देखिए अगर ए फॉल्स है और बी फॉल्स है तो ए इम्प्लाइज बी क्या होता है, फॉल्स ट्रू होता है, सही है ना। अगर ए फॉल्स है और बी फॉल्स है तो ए इम्प्लाइज बी क्या होता है, ट्रू होता है। अगर not a और बी पूछा जाए आपसे तो not a क्या हो गया, ए क्या है एफ, तो not a क्या हो गया, ट्रू। ये देखिएगा यहाँ पर मैं not a भी बना रहा हूँ, ये देखिएगा not a क्या हो गया, अगर एफ ए एफ है तो not a क्या हो गया, ट्रू हो गया। अब अगर आपसे पूछा जाए not a और बी, तो एक ट्रू है और एक फॉल्स है। ये देखें ए not a क्या है, ट्रू है, और एफ क्या है, बी क्या है, फॉल्स है, तो यहाँ पर आंसर आएगा ट्रू। अब देखें इसको वेरीफाई कर लेते हैं, अगर ए ट्रू है बी फॉल्स है, अगर ए ट्रू है और बी फॉल्स है तो ए इम्प्लाइज बी कहता है कि ये क्या होगा, फॉल्स होगा। Not a क्या हो गया, फॉल्स हो गया। और अगर मैं ए not a और बी की बात करूं तो एफ एफ क्या हो गया, एफ। इसी तरीके से अगर ए फॉल्स है और बी ट्रू है तो ए इम्प्लाइज बी कहता है कि ये ट्रू हो सकता है, not a क्या हो गया, यहाँ से ट्रू हो गया और ये ट्रू हो गया। इसी तरीके से अगर हम बात करें ये भी ट्रू है और वो भी ट्रू है और ए इम्प्लाइज बी भी ट्रू आता है, तो ए को अगर अपोजिट करें तो वो फॉल्स हो गया, लेकिन not a और बी क्या हो गया, ट्रू हो गया। तो देखें, सॉरी, हाँ बिल्कुल सही है। अब आपने क्या देखना है, आपने देखना है इन दोनों की सिमिलैरिटी। ये देखें, ये वाला कॉलम, ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम, ये और ये कॉलम, ये दोनों कॉलम देखें आप, ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम सेम आ रहे हैं, यहाँ भी ट्रू है, यहाँ भी ट्रू है, यहाँ भी F F T T T T, तो इसका मतलब है दोनों आपस में बराबर हैं। तो कहीं पर भी ए इम्प्लाइज बी लिखा हो तो आप उसको ऐसे लिख सकते हैं। समझ में आ गई ये बात? कहीं पर भी ए इम्प्लाइज बी लिखा हुआ हो तो आप उसको ऐसे लिख सकते हैं। कैसे कन्वर्ट करेंगे, बीच में और लगा देंगे और पहले वाले के साथ क्या लगा देंगे, नॉट लगा देंगे। समझ में आ गई ये बात? पॉइंट क्लियर हो गया ये? कहीं पर भी ए इम्प्लाइज बी लिखा हुआ हो तो आप not a और बी करके लिख देंगे। बाकी लोग सही है। तो ये पॉइंट लिख लें अपने पास कि भाई नॉट ए और बी क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि ए इंप्लाइज बी अगर खत्म करना हो रेजोल्यूशन में। आगे बढ़ते हैं, ये देखें फिर ये वही है डी मॉर्गन्स लॉ, हमने सुने तो होंगे कहीं ना कहीं। अगर किसी क्लॉज पे ओवरऑल पे नॉट लगा हुआ है तो उसको खत्म करने का तरीका क्या होता है, गौर से देख लें। अगर किसी क्लॉज पे ओवरऑल नॉट लगा हुआ है तो उसको खत्म करने का तरीका क्या होता है, आप साइन अपोजिट कर देते हैं। मतलब अगर और है तो नॉट कर देंगे, और और है तो एंड कर देंगे, और एंड है तो क्या कर देंगे, और कर देंगे। देखें ये और था, ये और था, आपने क्या किया, एंड किया और दोनों पे नॉट लगा दिया। देखें फर्क देख लें दोनों में, ये और है, आपने दोनों पे क्या कर दिया, एंड कर दिया। आप इन दोनों के ट्रूथ टेबल वेरीफाई कर सकते हैं, सेम आंसर आता है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर भी देख लें, ये नॉट लगा हुआ है ओवरऑल पे, अंदर क्या है एंड, तो आपने इंडिविजुअल पे नॉट लगा दिया और दोनों को क्या कर दिया, और कर दिया। इन दोनों के ट्रूथ टेबल वेरीफाई कर लें, सेम आंसर आ रहा होगा। इन दोनों के ट्रूथ टेबल वेरीफाई कर लें, सेम आंसर आ रहा होगा। हमें नॉट पूरे क्लॉज पे से हटाना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब ये देखें, ये कहलाता है डिस्ट्रीब्यूटिव और ओवर एंड। ये तीन चीजें हमें आनी चाहिए जब हम कन्वर्ट कर सकते हैं CNF में। CNF क्या है, बहुत सारे और आपस में एंड हो रहे हैं, बहुत सारे और आपस में क्या हो रहे हैं, एंड हो रहे हैं। तो देखिए ये चीज लिखी हुई है कि जिसमें एंड आपस में क्या हो रहा है, और हो रहा है, तो ये अपोजिट है हमारा, तो हमें इसको कन्वर्ट करना आना चाहिए। देखिए ये चीज इसके बराबर है, गौर से देख लें। अब इसका भी प्रूफ मौजूद है, आप इसका ट्रूथ टेबल देखें और इसका ट्रूथ टेबल देख लें। ये चीज हम ऐसे कन्वर्ट क्यों कर रहे हैं, हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये हमारी डिजायर्ड फॉर्म है, ये फॉर्म वो है जो हमें चाहिए। देखें अंदर और आ गए, बाहर क्या आ गया, एंड आ गया, अंदर और आ गए, बाहर क्या आ गया, एंड आ गया। हमें ये फॉर्म चाहिए होती है। क्या चाहिए होता है, क्या चाहिए होता है, and of ors, and of ors. तो ये एंड हो रही है आपस में बहुत सारे ऑर्स, सही है। तो इसको भी जरा नोट कर लें, दोबारा गौर से देखिएगा, बीच में एंड आ गया और अंदर दोनों में और आ गया, ये चीज इसके बराबर है, इसको भी वेरीफाई कर सकते हैं हम। सही है, ये सही है। चलें अब ये देखिए एग्जाम्पल दी हुई है इन्होंने, convert this example to CNF। अभी तक हमने रेजोल्यूशन स्टार्ट नहीं किया है, अभी हम क्या कर रहे हैं, CNF में कन्वर्ट करना सीख रहे हैं। तो देखिए एग्जाम्पल हमें दी हुई है ये, इसको हमें CNF में कन्वर्ट करना है, तो हमें इंप्लाइज that हटाना है, एंड हटाने हैं बाहर से, हमें चाहिए CNF। CNF क्या होती है, एंड ऑफ ऑर्स। ये देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, स्क्रीन पे देखिएगा, मैं इस वाले को खत्म कर रहा हूँ, ये देखें सिर्फ इसको, तो मैं इसको, इसको सबको भूल जाए आप, ये, ये देखें सी इम्प्लाइज डी लिखा हुआ है तो ये ऐसे लिख सकता हूँ, ये चीज ऐसे लिख सकता हूँ नॉट सी और डी, सही है। सी इम्प्लाइज डी लिखा हुआ है, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ नॉट सी और डी, सही है। ये लिख दिया हमने, एक ही लाइन में इन्होंने दो स्टेप परफॉर्म किया, मैं इसलिए मैं आपको थोड़ा सुकून से समझा रहा हूँ। अब जैसे ही नॉट सी और डी लिखा, ये इम्प्लाइज दैट भी इन्होंने हटाया। अब ये, अब इस ये पूरे को ये सिंगल कह रहे हैं और ये पूरे को ये सिंगल कह रहे हैं, तो जब ये इम्प्लाइज दैट हटाएंगे तो ये और आ जाएगा बीच में, और इसके साथ पूरे के साथ क्या आ जाएगा, नॉट आ जाएगा। यहां तक समझ में आ गया पहली लाइन तक। इस पूरे का इम्प्लाइज दैट जब हटाएंगे तो इसके साथ नॉट आ जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा, और आ जाएगा। ये देखें, ये पहली लाइन का आंसर देख लें सिर्फ, ये क्लियर हो गया। एक स्टेप में इन्होंने दो स्टेप परफॉर्म किए हैं, ठीक है। पहले इस इंडिविजुअल का इम्प्लाइज दैट हटाया, फिर इस ओवरऑल का इम्प्लाइज दैट हटाया। तो ओवरऑल का इम्प्लाइज दैट हटाने के लिए इस पूरे के साथ, इस पूरे के साथ क्या आ गया, इस पूरे के साथ आ गया नॉट, सही है। आगे बढ़े, हाँ, इम्प्लाइज को खत्म करने के लिए नेगेशन लगा दी और बीच में और आ गया। तो ये वाला इम्प्लाइज अगर पूरा खत्म करेंगे ना ये पूरा, तो यहाँ पर और आ गया और इस पूरे के साथ क्या आ गया, निगेशन आ गई, सही है। अब यहाँ देख लें इन्होंने क्या किया हुआ है, नॉट हटाना है, पूरे पे से नॉट हटाना है, ब्रैकेट पे से, तो नॉट हटाया तो डी मॉर्गन्स लगा दिया, ठीक है। तो ये देखें अब अंदर क्या है, और तो एंड कर दिया और दोनों पे इंडिविजुअल निगेशन लगा दी, सही है। यहाँ तक अंदर क्या है, और तो उसको एंड कर दिया और दोनों पे इंडिविजुअल निगेशन लगा दी। अब ये जरा गौर से देखें इन्होंने ये क्या किया हुआ है, टू से थ्री में क्या किया हुआ है। हमारे दिमाग में CNF, CNF क्या होती है, एंड ऑफ ऑर्स, एंड बाहर आना चाहिए और अंदर आना चाहिए। अभी हमारे में क्या हो रहा है देखें, बाहर और है और अंदर एंड भी है। तो इन्होंने लगाया डिस्ट्रीब्यूटिव, ये पिछले वाला रूल, कौन सा रूल था पिछले, पिछले पेज पे, डिस्ट्रीब्यूटिव और ओवर एंड, ठीक है। ये देखें गौर से देखिएगा, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं इसे। इस पूरे को जब और लिखा हुआ होता है तो ये चीज तो मैटर नहीं करती ना। अगर मैं और का रूल यूज कर रहा हूं या एंड का कर रहा हूं तो ये चीज मैटर करती है। ये एक ही बात है ना, ए प्लस बी और बी प्लस ए एक ही बात है, एक ही बात होती है, ए प्लस बी और बी प्लस ए एक ही बात होती है, ठीक है। तो अगेन इन्होंने क्या किया हुआ है ये देखें, मैं आपको समझा देता हूँ कि इन्होंने क्या किया हुआ है। इन्होंने ये किया हुआ है इस रूल के अंदर कि इन्होंने ए समझा हुआ है बाद वाले को, ये देखें इसको इन्होंने ए समझा हुआ है, इस पूरे को इन्होंने ए समझ लिया, पहले तो इस रूल को गौर से देखें, इसको लिख लें अपने पास। जिसके साथ एंड होता है ना उसे हमें पूरा बाद वाला समझना होता है, जिसके साथ एंड लिखा हुआ होता है वो बाद वाला होता है, ठीक है। तो ये देखें, ये एंड लिखा हुआ है तो इसे हमें बाद वाला कंसिडर करना पड़ेगा। अब वापस जाइए, जो एंड के साथ लोग हैं वो अलग अलग होगा। देखें ये बी इधर आ गया, ये सी इधर आ गया और ये सबके साथ है। समझ में आ गई ये बात? जो एंड के साथ है वो अलग अलग हो जाएगा, ये देखिएगा। तो एंड के साथ क्या नॉट ए, और एंड के साथ क्या नॉट बी, तो नॉट ए इधर आ गया, नॉट बी इधर आ गया, नॉट ए इधर आ गया, नॉट बी इधर आ गया, ये पूरा सी और डी इधर आ गया, ये पूरा सी और डी इधर आ गया, और दोनों के साथ बीच में क्या आ गया, और आ गया। वापस चलते हैं, ये देखें बाहर लगा हुआ और बाहर आ जाएगा एंड, बाहर क्या लगा हुआ और बाहर क्या आ जाएगा एंड। ये देखें बाहर लगा हुआ और बाहर क्या आ गया एंड, सही है। बाहर लगा हुआ और बाहर क्या आ गया एंड। अब ये देखिएगा जो एंड के साथ लिखे हुए वो अलग अलग हुआ है, जो एंड के साथ लिखे हुए वो अलग अलग हो गए। ये देखें जो एंड के साथ लिखे हुए वो अलग अलग हो गए, यहाँ पर नॉट ए अलग हो गया, यहाँ पर नॉट बी अलग हो गया, सही है। और जो ए था वो दोनों के साथ आ गया। अब हमारे पास ए जो है एक पूरा ब्रैकेट है तो वो दोनों के साथ आ गया। देखें सी और डी, नॉट सी और डी, यहाँ समझ में आ गया ये, समझ में आ गया ये। अब अगर इस फॉर्म को देखें हम तो ये फॉर्म है जिसमें एंड बाहर लगा हुआ और अंदर लिखा हुआ है, तो ये CNF है, ठीक है। ये फॉर्म कहलाती है CNF। समझ में आ गई ये बात सबको? तो अगेन आपको अगर रूल्स दिए हुए हो रेजोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले इम्प्लाइज that में या एंड में, तो आपने, आपने क्या करना होता है, आपने उसको पहले CNF में कन्वर्ट करना होता है। किसमें कन्वर्ट करना होता है? CNF के अंदर, और फिर आपने रेजोल्यूशन स्टार्ट करना होता है। तो अगेन रेजोल्यूशन अगर स्टार्ट कर रहे हैं तो ना मॉडस पोनेंस यूज होगा ना मॉडस टॉलेंस यूज होगा, सही है। अगर रेजोल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं तो ना मॉडस पोनेंस यूज होगा ना मॉडस टॉलेंस यूज होगा। और अगर आप इन्फेरेंस इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको CNF बनाने की जरूरत है। दो अलग अलग मैकेनिज्म है चीजें प्रूफ करने के। Are you getting me?